नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। यहाँ पे आपको बताने वाली हूँ कि अगर आपके पास iQOO का फ़ोन है, वीवो का फ़ोन है, कोई सा भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप अपनी फ़ोटो वीडियो को अपने laptop में या कंप्यूटर में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको एक इस टाइप की केबल चाहिए। ये आपका चार्जिंग केबल है जो मैंने अपना अडोप्टर में से निकाल लिया है, ठीक है। और इसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले तो इसको मैं एक अपने laptop में कनेक्ट करूँगी। जहाँ पे भी आपका ए टाइप का पोर्ट है वहाँ कनेक्ट कर लेंगे, या फिर अपने सीपीयू में कनेक्ट कर लेंगे, सीपीयू है तो। और दूसरा यहाँ पे आपको अपने फ़ोन में इंसर्ट करना है। जैसे इंसर्ट करेंगे आपके फ़ोन में एक पॉपअप आएगा और एक यहाँ पे आएगा। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अगर ये पॉपअप गायब हो चुका है ना, तो ऐसे नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको दिख जाएगा चार्जिंग this device, ये वाला एंड्रॉयड सिस्टम का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप इस पर क्लिक करेंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पे क्या करना है, फाइल ट्रांसफ़र, ये वाला ऑप्शन आपको चूज़ कर लेना है। अदरवाइज़ ये डिवाइस कनेक्ट रहेगा और चार्ज होता रहेगा, ठीक है। फाइल ट्रांसफ़र ज़रूर चूज़ करना है। आपके यहाँ पे पॉपअप आएगा laptop में। अब मैं इसको ऐसे ही रख देती हूँ, हाँ यहीं रख देती हूँ। और यहाँ पे ना आपको आपकी ये फाइल है जो बीच में, इस पर क्लिक करना है, या फिर my computer आएगा अगर आपके फ़ोन में तो उस पर चले जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे मेरा विंडो 11 अपडेट हो रखा है तो इस वजह से यहीं पे आ रहा है। और यहाँ पे आपको this PC, ये जो this PC लिखा है, या फिर आपके फ़ोन में my computer आएगा तो वो कर लेंगे। This PC पे क्लिक करके आपका मोबाइल शो हो जाएगा। आप इस पर क्लिक करके डबल टैप करेंगे, सेलेक्ट करके डबल टैप कर लेंगे। तो ये मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि कई लोग ने अगर नया पीसी लिया है या फिर laptop लिया है तो उनको नहीं समझ में आएगा, इस वजह से। तो स्क्रीन मैंने बड़ी कर लिया है और इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये फाइल है आपकी। तो DCIM, ये जो ये वाला फोल्डर होता है ये आपके कैमरे का फोल्डर होता है जिसमें कैमरे की फ़ोटोज़ वगैरह होती है। तो आप इस पर क्लिक करेंगे, डबल क्लिक, और इसके बाद यहाँ कैमरा, कैमरा पे जाएंगे तो यहाँ पे मेरी तीन फ़ोटो है, तो तीनों को मैं ऐसे करके सिलेक्ट कर लूँगी, डबल क्लिक करके सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद लेफ़्ट क्लिक और इसके बाद यहाँ पे इसको कट कर लेंगे या कॉपी। कॉपी करेंगे तो एक कॉपी आपके फ़ोन में भी अवेलेबल रहेगा और एक कॉपी आपके पीसी में, laptop में कॉपी हो जाएगा। और कट कर लेंगे तो फ़ोन से डायरेक्टली ये कट हो जाएगा। तो मैं कट कर लूँगी, मेरे को फ़ोन में स्टोरेज नहीं चाहिए। और इसके बाद मैं मिनिमाइज़ कर दूँगी और मैं बाहर ही कहीं इसको नए फोल्डर में डाल दूँगी। तो मैं न्यू करके एक फ़ोल्डर क्रिएट कर लूँगी ऐसे। ये आ गया मेरा नया फोल्डर और इसके बाद डबल टैप कर लूँगी, ये खुल जाएगा।
और अब यहाँ पे लेफ़्ट क्लिक करके ये जो कॉपी का है ऑप्शन ये वाला पेस्ट कर दूँगी, या फिर कंट्रोल प्लस we भी कर सकते हैं, उससे पेस्ट हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेती हूँ। तो जैसे कि मैंने बताया विंडो 11 है, तो यहाँ पे थोड़ा सा इंटरफेस आपको चेंज मिलेगा। और यहाँ पे मैं इसका आइकन बड़ा कर लेती हूँ। देख सकते हैं मेरे फ़ोन में जितने भी फ़ोटोज़ थे वो यहाँ पे आ चुकी हैं मेरे फ़ोल्डर में। अब फ़ोल्डर को रीनेम करना है, अपने अकॉर्डिंग नाम देना चाहते हैं तो आप यहाँ पे इसको रीनेम कर लेंगे, यहाँ पे क्लिक करके। जैसे कोई एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेती हूँ, इसको रीनेम कर लूँगी, या फिर पूरा फोल्डर ही आपको रीनेम करना है ना, तो यहाँ पे इसको बैक कर लेंगे। अब ये फोल्डर है, फोल्डर सेलेक्ट हो रखा है, रीनेम पे जाएंगे और यहाँ पे मैं अपना नाम डाल दूँगी, एंटर। तो देख सकते हैं यहाँ पे एक फ़ोल्डर भी आ गया है और जिसमें मैंने अपने फ़ोन की फ़ोटोज़ डाल दी हैं। डबल क्लिक करके ओपन कर लेंगे और इस टाइप से आप यहाँ पे मूव कर लेंगे। और अगर मैं फ़ोन दिखाऊं तो फ़ोन यहाँ पे मेरा बिल्कुल खाली हो गया है, देख सकते हैं यहाँ पे कुछ भी नहीं है, फ़ोन से ये डेटा मूव हो गया है। अब इसको नॉर्मली आप निकाल लेंगे, आपका डेटा ट्रांसफ़र इस टाइप से आप कर सकते हैं। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।